शिव और Priyanka में एक बार फिर से बड़ी लड़ाई हुई है। दरअसल बिग बॉस ने रूम ऑफ टू और रूम ऑफ सिक्स को परमानेंट बंद कर दिया है और इतना ही नहीं, घर का सारा राशन भी जो है इस रूम का निकाल लिया गया है। बिग बॉस ने इन सभी को इंस्ट्रक्शन दी है कि अब किस रूम में कौन रहेगा, ये आपस में बातचीत करके आप लोग डिसाइड कीजिए। लेकिन यहाँ पर Priyanka जो है इस बात को लेकर अड़ी हुई हैं कि वो रूम ऑफ फोर में रहेंगी। हालांकि शिव और निमृत का ये मुद्दा है कि रूम ऑफ फोर में वो ही क्यों रहे, क्यों जो है बाकी सदस्य नहीं। जिस पर Priyanka ने कहा कि मैं सुबह जल्दी उठ जाती हूँ और एंथम बनने बजने का इंतज़ार करती हूँ। हालांकि इस बात को लेकर Priyanka की हर कोई काफ़ी अगेंस्ट था और Priyanka ने जैसे ही रूम ऑफ फोर में कब्जा जमाया, ये सब भी वहीं चले गए। Priyanka ये कहती हुई नजर आई shivthakare को कि मैं जो है तेरी सच्चाई दुनिया के सामने लेकर आऊँगी। हालांकि Priyanka किस बात को लेकर Shiv को ब्लैकमेल करती नजर आई हैं ये तो नहीं पता, लेकिन अब जहां पहले सिर्फ राशन को लेकर घर में लड़ाइयां होती थी, वहीं अब किस रूम में कौन रहेगा इस बात को लेकर भी लड़ाइयां देखने को मिल रही हैं। आपको क्या लगता है कि बिग बॉस ने क्यों ये सभी रूम्स जो हैं बंद कर दिए होंगे? आपको लगता है कि अब जब शो फिनाले के करीब आ रहा है तब इन सब के लिए सफ़र धीरे-धीरे मुश्किल होता जा रहा है? आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताएं।